नमस्कार, मैं Anand Jain, head of department electrical engineering at government polytechnic Hanumangarh. आज हमारे विषय ई तीन सौ एक पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में एक नई वीडियो में बात करते हैं स्टेप अप cycloconverter की। सिंगल फेज से सिंगल फेज वोल्टेज का डबल, ट्रिपल या फोर टाइम करने का जो सर्किट और वर्किंग है उसे समझेंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। हमने हमारी पिछली वीडियो में जाना था कि cycloconverter ऐसे पावर इलेक्ट्रॉनिक कन्वर्टर्स हैं जो एसी पावर को जो एक फ्रीक्वेंसी की होती है उसे दूसरी ऐसी फ्रीक्वेंसी में बदल देते हैं जो फ्रीक्वेंसी बढ़ाते समय बदलने वाली फ्रीक्वेंसी की मल्टीपल गुणक हो सकती है, जैसे 50 हर्ट्ज की 100 हर्ट्ज, 150 हर्ट्ज, या फिर उनके टुकड़े हो सकते हैं, फ्रैक्शन हो सकते हैं, खंड हो सकते हैं छोटी फ्रीक्वेंसियों के रूप में, जैसे 50 की बजाय पचास बटा दो, पचास बटा तीन, पचास बटा चार इत्यादि। और ऐसा करते समय cycloconverter को बीच में किसी डीसी कन्वर्जन की जरूरत नहीं है, ये एक ही स्टेप में फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी से वेरिएबल फ्रीक्वेंसी जो दोनों हो सकती है, ज्यादा भी और कम भी। जो फ्रीक्वेंसी ज्यादा करते हैं उन्हें स्टेप अप cycloconverter कहते हैं, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं, और जो फ्रीक्वेंसी कम करते हैं उन्हें स्टेप डाउन cycloconverter कहते हैं, जिनके बारे में हमने काफी पिछली वीडियो में समझा है। हम समझ सकते हैं कि एक cycloconverter एक फ्रीक्वेंसी चेंजर है और ये जो फ्रीक्वेंसी का चेंज पाता है वो इनपुट सप्लाई वेव के टुकड़ों को इस तरह से सिंथेसाइज करता है कि आउटपुट में डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी आ जाती है, और वो दोनों हो सकती है। स्टेप अप cycloconverter में हायर फ्रीक्वेंसी हो सकती है और स्टेप डाउन cycloconverter में लोअर फ्रीक्वेंसी हो सकती है। हमने पिछली वीडियो में जाना था कि स्टेप डाउन cycloconverter जब फ्रीक्वेंसी को कम करता है तो जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी है वो इनपुट फ्रीक्वेंसी की फ्रैक्शन होती है, जैसे 50 हर्ट्ज के बजाय पचास बटा दो या पचास बटा तीन हर्ट्ज या पचास बटा चार हर्ट्ज। और इस क्रिया के बीच में there is no in between DC conversion, ये एक ही स्टेप में एसी फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाता है। जो खूबसूरत बात थी स्टेप डाउन cycloconverter की, वो उनमें जो स्विच के तौर पे हम थायरिस्टर इस्तेमाल करते हैं उनका commutation natural AC line commutation है क्लास एफ टाइप का। तो ऐसी स्थिति में हमें कम्यूटेशन के लिए अलग से कंपोनेंट या उनके लॉसेस नहीं होते। और ये जो cycloconverter है स्टेप डाउन cycloconverter, वो बहुत इकोनॉमिक है, एनर्जी एफिशिएंट है, और क्योंकि एक ही स्टेप में पावर कन्वर्जन करते हैं तो इनका डायनामिक रेस्पॉन्स भी अच्छा है, और ये दोनों तरफ पावर का ट्रांसफर इनपुट से आउटपुट और आउटपुट से इनपुट कर सकते हैं। तो रिवर्सिबल मोटर ड्राइव में और रीजनरेटिव ब्रेकिंग में भी cycloconverter लाभप्रद है। और हमने देखा था कि इनके बहुत उपयोग हैं। ये वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव के तौर पे ज्यादा पावर की और कम स्पीड की मोटरों के स्पीड कंट्रोल के लिए बहुत बेहतरीन है। जैसे हमें अगर बल्क रोलिंग करनी है तो बहुत कम स्पीड पे जब मोटर को तेज एक्सेलरेट डी एक्सेलरेट करना हो, रिवर्स करना हो, तो cycloconverter बहुत खूबसूरत तरीके से काम करते हैं। मेन लाइन की रेलवे ट्रैक्शन के लिए ये 50 को पचास बटा तीन हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी बदल के और हमें जो लाइन में वोल्टेज ड्रॉप है उन्हें कम करके number of substations railway traction के कम कर देता है, और हमारी एसी सीरीज मोटर की परफॉर्मेंस को भी 50 हर्ट्ज की बजाय पचास बटा तीन हर्ट्ज सप्लाई होने के कारण ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस मिल जाती है। हमने मेट्रो ट्रैक्शन में समझा था कि अगर एक cycloconverter ड्राइव इस्तेमाल की जाती है तो हम जो ड्राइव मोटर है वो थ्री फेज इंडक्शन मोटर इस्तेमाल कर सकते हैं, जो स्टार्ट के समय बहुत कम फ्रीक्वेंसी आधा हर्ट्ज एक हर्ट्ज से शुरू होके और फुल 50 हर्ट्ज पर ऑपरेशन को फुल स्पीड पे पा लेती है। और हम इसी फ्रीक्वेंसी चेंजर cycloconverter की मदद से रीजनरेटिव ब्रेकिंग करके 10% से ज्यादा एनर्जी को मेट्रो ट्रैक्शन में बचा लेते हैं। आज की वीडियो में हम जानते हैं कि हमारे जो स्टेप अप cycloconverter हैं जो फ्रीक्वेंसी को बढ़ाते हैं वो बढ़ी हुई फ्रीक्वेंसी मल्टीपल ही क्यों होती है, यानी हम 50 हर्ट्ज से बढ़ाकर सीधे 100 हर्ट्ज ही क्यों पाते हैं, बीच की कोई दूसरी फ्रीक्वेंसी क्यों नहीं पा सकते। लेकिन हम जानेंगे कि ये जो स्टेप अप cycloconverter है ये भी जब फ्रीक्वेंसी बदलते हैं तो बीच में किसी इंटरमीडिएट डीसी स्टेप की जरूरत कन्वर्जन प्रोसेस में नहीं है। लेकिन हम ये भी समझेंगे कि स्टेप अप cycloconverter में हमें किसी थायरिस्टर को बंद करने के लिए फोर्स कम्यूटेशन करना पड़ेगा, क्योंकि अभी सप्लाई इसकी इसे फॉरवर्ड बायस ही बनाए हुए है। तो ऐसी स्थिति में हमें बहुत ज्यादा साइज के कम्यूटेटिंग कंपोनेंट्स यूज करने पड़ेंगे और उनमें अच्छे लॉसेज होंगे। तो ऐसे जो स्टेप अप सर्किट्स हैं वो न केवल कॉस्टली और एनर्जी इनएफिशिएंट है, इनके संचालन में बहुत सारे वेवफॉर्म डिस्टॉर्शंस भी हैं और कॉम्प्लिकेसी भी है। तो आमतौर पे हम स्टेप अप cycloconverter का ज्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं, पर समझते हैं कि cycloconverter जो स्टेप अप फॉर्म में काम करते हैं वो किस तरह से काम करते हैं। ये बात हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि एक स्टेप अप cycloconverter और एक स्टेप डाउन cycloconverter दोनों की वर्किंग सर्किट एक समान है। सिर्फ ट्रिगर कंट्रोल और स्विचिंग एक्शन से हमें आउटपुट फ्रीक्वेंसी में वेरिएशन आता है। सहजता के लिए या सरलता के लिए हम सिंगल फेज से सिंगल फेज cycloconverter को समझते हैं। तो हम जानते हैं कि ये जो हमारे सिंगल फेज cycloconverter हैं वो दो फुल वेव रेक्टिफायर सर्किट के कॉम्बिनेशंस हैं और हमने रेक्टिफाइंग एलिमेंट है वो कंट्रोल्ड रेक्टिफिकेशन के लिए थायरिस्टर्स यूज किए हुए हैं और हमें दो फुल वेव रेक्टिफायर सर्किट को बैक टू बैक कनेक्ट करना है, अर्थात हम जिस पोलैरिटी का आउटपुट चाहेंगे वैसा आउटपुट चाह सकते हैं। और ये जो फुल वेव कन्वर्जन है रेक्टिफिकेशन का, ये मिड टाइप वर्जन भी हो सकता है जिसमें स्विच एलिमेंट एक रेक्टिफायर के लिए सिर्फ दो चाहिए। अभी ये देखिए P1 और P2 ऐसे थायरिस्टर पेयर हो गए हैं इस mid type full wave single phase rectifier में, जिसमें इनपुट की सप्लाई चाहे किसी भी पोलैरिटी की हो, जब टर्मिनल ए हाई पोलैरिटी पे होगा पॉजिटिव इनपुट वेव चलेगी। तो अगर हम P1 thyristor को ट्रिगर पल्स देंगे तो यहां हमें आउटपुट में इस पोलैरिटी के साथ, जैसा चित्र में दिखाया हुआ है, ए हाई पोलैरिटी के साथ आउटपुट आ जाएगा। और अगर मेरी सप्लाई की नेगेटिव पल्स चलेगी तो मेरा बी टर्मिनल हाईएस्ट पोलैरिटी का हो जाएगा। ऐसी स्थिति में मैं P2 थायरिस्टर को ट्रिगर पल्स देकर और लोड में एक बार फिर वही DC polarity same A high polarity का पा सकता हूं। यही काम हम bridge type full wave rectifier में इस पॉजिटिव कन्वर्टर में पहली हाफ में जब ए हाई पोटेंशियल पे है और बी लो पोटेंशियल पे है तो P1 और P1 dash pair को ट्रिगरिंग पल्स देकर हम आउटपुट में जो ऊपर ये येलो हाईलाइट दिखाया हुआ है इस टर्मिनल को हाई पोटेंशियल टर्मिनल बना सकते हैं। और जब सप्लाई की नेगेटिव हाफ चलेगी तो हमारी पोलैरिटी ए की लो हो जाएगी और बी की हाई हो जाएगी। ऐसी स्थिति में हम दूसरा जो पेयर है हमारा P2 और P2 dash इसे ट्रिगर देंगे तो उसी पोलैरिटी के साथ आउटपुट में मेरे को वोल्टेज डीसी मिल जाएगी। अगर मैं इसी कन्वर्टर से उल्टी पोलैरिटी का डीसी आउटपुट चाहूं तो ये जो मेरा नेगेटिव कन्वर्टर है N1 और N2 pair यहां मिड टाइप में, या N1 N dash N2 और N2 dash यहां ब्रिज टाइप कन्वर्टर में जो नेगेटिव कन्वर्टर के पेयर हैं वो मुझे A और B के बीच में चाहे कैसे भी अल्टरनेटिंग पोलैरिटी हो, मुझे इस नीचे ग्रीन हाईलाइट पॉइंट पे हाई पोटेंशियल देते हुए लोड में उल्टी डायरेक्शन का करंट दे सकते हैं और उल्टी पोलैरिटी की आउटपुट दे सकते हैं। यही काम मिड टाइप में कर सकते हैं। हमें दोनों की वर्किंग एक जैसी है। यहां ब्रिज टाइप में स्विचिंग डिवाइसेस डबल चाहिएंगे और कंट्रोल के लिए भी स्विचिंग पल्स देने वाले सर्किट्स डबल पल्सेस जनरेट करने वाले होंगे। तो ब्रिज टाइप है वो थोड़े ज्यादा कंपोनेंट्स वाले सर्किट्स हैं, दिखने में थोड़े जटिल लगते हैं, पर वर्किंग दोनों की एक जैसी है। यहाँ एक थायरिस्टर P1 को चलाना है, यहाँ P1 और P1 dash को चलाना है, या जब हम यहाँ थायरिस्टर N2 को चला रहे हैं नेगेटिव आउटपुट नेगेटिव कन्वर्टर से पाने के लिए जिस समय ये फॉरवर्ड बायस है, तो यहाँ हमें N2 और N2 dash को चलाना है। तो ट्रिगरिंग पल्स यहाँ एक है मिड टाइप में और यहाँ दो है, बाकी वर्किंग सेम है। एक ही हमारे ये जो ब्रिज सर्किट्स हैं इनमें हमें जो आउटपुट मिलेगा वो डबल वोल्टेज का मिलेगा, क्योंकि यहाँ आउटपुट के दो बराबर हिस्से किए हुए हैं, यहाँ फुल आउटपुट लोड पे आ जाती है। और एक और लाभ है कि ये जो मेरा ब्रिज टाइप कन्वर्टर है ये रिवर्सिबल ऑपरेशन भी बहुत आसानी से कर देता है। तो व्यवहार में हम bridge type cycloconverter circuit ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, लेकिन समझने के लिहाज से क्योंकि मिड टाइप ज्यादा आसान है तो हम मिड टाइप के साथ देखते हैं कि स्टेप अप cycloconverter किस तरह से काम करते हैं। हमने जाना कि एक cycloconverter में दो back to back connected full wave rectifier circuits हैं। जब हमारी इनपुट सप्लाई का पॉजिटिव हाफ चलता है तो यहाँ पॉजिटिव कन्वर्टर का P1 thyristor forward bias है क्योंकि ए हाई पोटेंशियल पे है, और इसी समय ये नेगेटिव कन्वर्टर का जो N2 thyristor है वो भी फॉरवर्ड बायस है। और अगर इनमें से मैं किसी को भी ट्रिगर पल्स देता हूं, अगर P1 को ट्रिगर पल्स देता हूं तो मेरे आउटपुट में एक पॉजिटिव वेव आएगी और मेरा A terminal high potential पे होगा। और ऐसी ही स्थिति में अगर मैं, क्योंकि N2 भी नेगेटिव कन्वर्टर का जो थायरिस्टर है वो फॉरवर्ड बायस है, और अगर मैं N2 को B सबसे ज्यादा लोवेस्ट पोटेंशियल पे है और N2 forward bias है, N2 को ट्रिगर पल्स दे दी गई तो आउटपुट में आप देखिएगा कि जो करंट है वो इस रेक्टिफायर की लोअर हाफ से फ्लो होगा और आउटपुट की करंट डायरेक्शन भी इस एरो डायरेक्शन से उल्टी लाल तीर की दिशा में होगी और ये पोलैरिटी भी उल्टी हो जाएगी। और अब जो प्लस टर्मिनल है वो ए की बजाय यहाँ मिड कॉमन टर्मिनल होगा और ए टर्मिनल लोअर पोलैरिटी का टर्मिनल होगा और आउटपुट में मेरे को नेगेटिव पल्स मिलेगी। मैं इस पल्स को पूरी हाफ साइकिल की बजाय कम कर सकता हूं दो तरीके से, या तो मैं इसकी जो ट्रिगरिंग है वो कुछ डिले एंगल से करूं तो मेरा जो स्टार्ट है वो कुछ डिलेड हो सकता है, और एक दूसरा काम मैं कर सकता हूं कि मैं इसे नेचुरल सप्लाई के रिवर्स होने पर बंद होने का इंतजार ना करके और किसी फोर्स कम्यूटेटिंग सर्किट की मदद से इसे फोर्स कम्यूटेशन करता हूं, तो मैं P1 या N2 दोनों को आधी साइकिल से पहले बंद कर सकता हूं और हम इससे ये जो पॉजिटिव सेक्शन है या नेगेटिव सेक्शन है इसके टुकड़े जोड़ेंगे और मनचाही फ्रीक्वेंसी बना लेंगे। यही बात हम सप्लाई के नेगेटिव हाफ साइकिल में समझ सकते हैं। अब हम पा रहे हैं कि जो हमारा पॉजिटिव कन्वर्टर है उसका P2 thyristor forward bias है क्योंकि B अब हायर पोटेंशियल पर है, और इसी समय मेरे नेगेटिव कन्वर्टर का जो N1 thyristor है वो फॉरवर्ड बायस है। जैसा कि यहाँ ग्रीन हाईलाइट में दिखाए गए हैं, ये थायरिस्टर पेयर फॉरवर्ड बायस है क्योंकि अब B high potential पे है और A लो पोटेंशियल पे है, तो N1 का कैथोड लोवेस्ट पोटेंशियल होने पे N1 भी फॉरवर्ड बायस है और P2 का एनोड हाईएस्ट पोटेंशियल पे होने के कारण P2 भी फॉरवर्ड बायस है। और आप देखिएगा कि अगर हम ट्रिगरिंग पल्स P2 को देंगे तो आउटपुट में हमें एक पॉजिटिव पल्स मिलेगी, इस ब्लैक एरो डायरेक्शन में करंट फ्लो होगा और ए टर्मिनल हाई पोटेंशियल पे होगा। और अगर इसी समय हम नेगेटिव कन्वर्टर को ट्रिगरिंग पल्स देंगे तो जो करंट का फ्लो है वो ट्रांसफार्मर की ऊपर के आधे हिस्से से होगा और लाल तीर के भांति लोड में रेजिस्टिव लोड होगा तो करंट फ्लो होगा, और ये जो मिड पॉइंट है वो हाई पोटेंशियल पे होगा और ए लो पोटेंशियल पे होगा और आउटपुट में वोल्टेज की पोलैरिटी उल्टी होगी। जब हम स्टेप डाउन cycloconverter पढ़ रहे थे तो हमने पाया था कि अगर हमें आधी फ्रीक्वेंसी चाहिए तो हमने दो लगातार जो हाफ इनपुट की वेव्स आई थी उसमें आउटपुट P1 और P2 को ट्रिगर करके एक साथ दो पॉजिटिव पल्स पाली थी, तो हमारी इनपुट की तो एक साइकिल हो गई थी लेकिन आउटपुट की अभी एक पूरी साइकिल नहीं हुई है। और जब अगली वेव हमारी इनपुट एसी की चलती है तो हम N2 को पहले ट्रिगर करके और N1 को बाद में ट्रिगर करके ये नेगेटिव सेक्शन पा लेते हैं। और आप मैजेंटा फ्रेम में देखिएगा हमारा आउटपुट इस प्रकार का आ गया था, पॉजिटिव हाफ में ये दो पल्स आई और फिर नेगेटिव हाफ में ये दो पल्सेज आई और एक पूरी साइकिल बन गई है। तो आप देख रहे हैं कि इनपुट की दो साइकिल हुई और आउटपुट की एक साइकिल हुई, तो हमारी फ्रीक्वेंसी आधी हो गई थी। अब जरा समझते हैं कि फ्रीक्वेंसी को डबल किस तरह से किया जा सकता है। एक स्टेप अप cycloconverter में इनपुट फ्रीक्वेंसी से डबल फ्रीक्वेंसी पाने के लिए हमें जब इनपुट की एक पूरी साइकिल होगी तो आउटपुट में दो साइकिल चाहिए, और इसलिए हम जब इनपुट वेव की पॉजिटिव हाफ साइकिल चल रही होगी तो आउटपुट में हम आधी देर के लिए एक पॉजिटिव वेव पाएंगे और बाकी बचे हुए आधी इनपुट वेव में हम एक आउटपुट में नेगेटिव वेव पाएंगे। और हम जानेंगे कि इनपुट में तो हमारी आधी वेव हुई है लेकिन आउटपुट में एक पूरी वेव आ गई है। और यही क्रम हम अगली साइकिल में जब इनपुट की नेगेटिव हाफ साइकिल चलेगी तब दोहराएंगे और पहले एक पॉजिटिव कन्वर्टर की मदद से हम आउटपुट में एक पॉजिटिव आधा सेक्शन पा लेंगे और जब ये वेव आधी हो जाएगी नेगेटिव हाफ में तो इस पॉइंट पे हम हमारे नेगेटिव कन्वर्टर को टर्न ऑन कर देंगे और पॉजिटिव कन्वर्टर को बंद कर देंगे, तो हमें आउटपुट में एक नेगेटिव वेव मिल जाएगी। तो आप देख रहे हैं कि इनपुट की मेरी एक साइकिल हुई, आधा पॉजिटिव सेक्शन पूरा हुआ और आधा नेगेटिव सेक्शन पूरा हुआ, लेकिन मैंने पॉजिटिव इनपुट वेव में भी आउटपुट में पॉजिटिव और नेगेटिव सेक्शन बराबर बराबर पा लिए हैं और यही बात मैंने इनपुट की नेगेटिव हाफ साइकिल में भी की है। तो इनपुट की एक साइकिल हुई और आउटपुट की दो साइकिल हुई। देखिए ये जो सर्किट है वो किस तरह से ये काम करेगा। जिस समय इनपुट का पॉजिटिव हाफ सेक्शन चल रहा है, ए हाईएस्ट पोलरिटी होने के कारण हमारा जो P1 thyristor है वो फॉरवर्ड बायस है और बी लोवेस्ट पोलरिटी होने के कारण हमारा N2 thyristor भी फॉरवर्ड बायस है। P1 positive converter का पार्ट है और N2 negative converter का पार्ट है। अगर P1 को ट्रिगर पल्स देंगे और मान लेते हैं कि हम ये trigger pulse zero delay angle पे देते हैं, यानी ये थायरिस्टर एक डायोड की भांति काम करता है, तो जैसे ही ये फॉरवर्ड बायस होता है कंडक्ट करना शुरू कर देता है और जो मेरी यहाँ वोल्टेज है उसका ये पॉजिटिव सिरा यहाँ ए टर्मिनल पे, यहाँ जैसे लाल एरो दिखाए हुए हैं, वहाँ आउटपुट में एक वोल्टेज बना देगा और ये वोल्टेज की वेव चलेगी। जिस समय मेरी क्वार्टर साइकिल हुई है और पॉजिटिव वोल्टेज का पीक आया है, ठीक उसी समय मैं एक फोर्स कम्यूटेटिंग सर्किट से, ध्यान रहे अभी भी थायरिस्टर P1 forward bias है, तो इसे कम्यूट करने के लिए इसके करंट को डाइवर्ट करना पड़ेगा ताकि इसका करंट होल्डिंग करंट से कम हो जाए और एक अलग से कम्यूटेटिंग सर्किट से रिवर्स वोल्टेज अप्लाई करनी पड़ेगी। तो जो फोर्स कम्यूटेटिंग स्कीम है वो P1 को बंद करने का काम कर देगी और हम एश्योर करेंगे कि P1 का जब टर्न ऑफ हो गया है तो उसके बाद जो N2 thyristor forward bias है उसके गेट पे हमें ट्रिगर पल्स दे देनी है। जैसे ही हम N2 को ट्रिगर पल्स देंगे, हमारी वाइंडिंग के इस निचले हिस्से में ग्रीन एरो की डायरेक्शन में करंट फ्लो होगा और वो N2 के साथ अपना सर्किट पूरा करते हुए यहाँ आउटपुट में हमारी पोलैरिटी को रिवर्ट कर देगा। तो आप देखेंगे कि मुझे यहाँ नेगेटिव जो सप्लाई है वो नेगेटिव कन्वर्टर से मिल गई है और ये थायरिस्टर इस कंडीशंस पे अपने आप नेचुरली कम्यूट हो जाएगा क्योंकि हमारी सप्लाई की पोलैरिटी बदल रही है और अब मेरी इनपुट में नेगेटिव हाफ साइकिल शुरू हो गई है। और अब मेरे दो थायरिस्टर पॉजिटिव कन्वर्टर का P2 forward bias है क्योंकि B सबसे ज्यादा पॉजिटिव है और नेगेटिव कन्वर्टर का N1 forward bias है क्योंकि A अब सबसे ज्यादा नेगेटिव पोटेंशियल पे है। अब अगर मैं P1 को ट्रिगर पल्स देता हूं तो आउटपुट में एक पॉजिटिव वेव आएगी, लोड में ये रेड प्लस और माइनस एरो के हिसाब से वोल्टेज होगी, ए टर्मिनल हायर पोलैरिटी पे होगा। और अगर मैं N1 converter को ट्रिगर पल्स दूँगा तो लोड की पोलैरिटी बदल जाएगी। मुझे पहले पॉजिटिव पल्स लेनी है। इस समय मेरा B पॉइंट सबसे ज्यादा पॉजिटिव है तो मेरा पॉजिटिव कन्वर्टर का P2 thyristor forward bias है, तो आप देखिएगा कि इस निचले आधे हिस्से से करंट का फ्लो बनेगा और इस नीले एरो के डायरेक्शन में जो करंट है वो लोड में यहाँ रेड मार्क आउटपुट बनाएगा और P2 के कारण मुझे यहाँ पॉजिटिव आउटपुट मिल जाएगा। अब जब इस नेगेटिव हाफ साइकिल का पीक आया है तो इस क्षण पे मैं P2 को फोर्स कम्यूट करने की व्यवस्था करूंगा। एक करंट डाइवर्जन का काम होगा ताकि P2 का करंट होल्डिंग करंट से कम हो जाए और एक रिवर्स वोल्टेज अप्लाई करके P2 को कम्यूट कर दिया जाएगा। और जब P2 commute हो जाएगा फोर्स्ड, तो हम N1 वो भी फॉरवर्ड बायस है, इसे जब ट्रिगर पल्स देंगे तो आप देखेंगे कि जो आउटपुट में नेगेटिव कन्वर्टर से ये नेगेटिव वेव आ जाएगी। और यही क्रम हम अगली साइकिल में जब N1 natural commute हो जाएगा तो P1 को ट्रिगर करके पॉजिटिव पल्स और पीक पे P1 को फोर्स कम्यूट करके और N2 को ट्रिगर पल्स देके नेगेटिव पल्स ले लेंगे और ये क्रम चलता रहेगा। तो आप देखिएगा कि इनपुट की एक साइकिल होगी और आउटपुट की दो साइकिल आ जाएगी। एक स्टेप अप cycloconverter से तीन गुना फ्रीक्वेंसी पाने के लिए हमें इनपुट की एक आधी साइकिल में आउटपुट की तीन हाफ सेक्शंस पैदा करने होंगे और वो होंगे दो पॉजिटिव हाफ सेक्शंस और एक नेगेटिव सेक्शन। जब मेरे इनपुट का नेगेटिव सेक्शन चलेगा आधा, तो मैं एक बार फिर तीन हाफ सेक्शंस पैदा करूंगा और उस अगली साइकिल में दो तो होंगे नेगेटिव सेक्शन और एक होगा पॉजिटिव सेक्शन। और आप पाएंगे कि जब इनपुट की एक वेव होगी तो आप देखिएगा कि आउटपुट मैजेंटा फ्रेम में देखिएगा तीन साइकिल्स हो गई हैं। तो हमने तीन गुना फ्रीक्वेंसी स्टेप अप cycloconverter से प्राप्त कर ली है। जरा समझिए कि सर्किट किस तरह से वर्क करेगा। हमें पता है कि सप्लाई के पॉजिटिव हाफ में पॉजिटिव कन्वर्टर P1, क्योंकि A सबसे ज्यादा पॉजिटिव है, और नेगेटिव कन्वर्टर का N2 thyristor forward bias है, तो हम बिना किसी डिले एंगल के P1 को ट्रिगर पल्स देंगे और जो सप्लाई है वो एक पॉजिटिव सेक्शन में यहां प्राप्त हो जाएगी। और जब 60 डिग्री कंडक्शन हो गया है तो हम एक फोर्स कम्यूटेटिंग सर्किट से P1 का फोर्स कम्यूटेशन करेंगे और जब P1 का सक्सेसफुल कम्यूटेशन हो गया है तो N2 को ट्रिगर पल्स देंगे। हमें मालूम है N2 एक नेगेटिव कन्वर्टर है और वो लोड में पोलैरिटी यहां नीले तीर की जैसी बनाकर उल्टी कर देगा और ये मेरा आउटपुट का जो वेव है वो इनपुट की वेव को फॉलो करती हुई उल्टी पोलैरिटी की प्राप्त हो जाएगी। और जब ये N2 भी 60 डिग्री कंडक्ट कर जाएगा और हम 120 डिग्री एंगल पे होंगे तो हम N2 का भी फोर्स कम्यूटेशन करेंगे, क्योंकि अभी भी N2 forward bias है। तो इसे एक अलग से कम्यूटेटिंग सर्किट से इसके करंट को डाइवर्ट करके होल्डिंग करंट से कम करना पड़ेगा और एक रिवर्स वोल्टेज फोर्सफुली N2 के अगेंस्ट लगाकर N2 का कम्यूटेशन कर देंगे। और जब N2 commute हो जाएगा तो एक बार फिर हम पॉजिटिव कन्वर्टर P1 को ट्रिगर पल्स देके और इस पॉजिटिव वेव को प्राप्त कर लेंगे और P1 का नेचुरल कम्यूटेशन जब सप्लाई रिवर्ट होगी तो अपने आप हो जाएगा। तो अगले सेक्शन में हम पा रहे हैं कि हमारा नेगेटिव कन्वर्टर और positive converter P2 forward bias है। तो मुझे आउटपुट में अगर नेगेटिव वेव चाहिए तो मैं N1 को ट्रिगर पल्स दूंगा और जैसे ही वो 60 डिग्री कंडक्ट करेगा मुझे पॉजिटिव आउटपुट लेने के लिए P2 को ऑन करना है। लेकिन अगर मैं P1 और P2 दोनों को एक साथ ऑन कर दूंगा तो यहां सप्लाई शॉर्ट हो जाएगी। तो पहले मैं N1 को फोर्सफुली कम्यूट करूंगा और जब इसका सक्सेसफुल कम्यूटेशन हो जाएगा तभी P2 को ऑन करूंगा। तो आप देखेंगे कि मुझे यहां स्टेप अप cycloconverter में क्योंकि फोर्स कम्यूटेशन करना है इसलिए हमें ऐसे थायरिस्टर चाहिए जिनका टर्न ऑफ टाइम कम हो। और दुर्भाग्यवश दोनों कन्वर्टर एक साथ ना चलें, इसलिए हम यहाँ बीच में इंटरग्रुप इंडक्टर का भी इस्तेमाल करेंगे जो हमारे सर्किट को शॉर्ट सर्किट से बचाएगा। अभी ये जो हमारा पॉजिटिव पल्स है जो P2 को ऑन करने से आई है, वो 60 डिग्री कंडक्शन के बाद अगेन फोर्सफुली कम्यूट करके P2 बंद कर दी जाएगी और N1 को हम ट्रिगर पल्स देके नेगेटिव वेव ले लेंगे और N1 naturally commute हो जाएगा और ये क्रम चलता रहेगा। P1 N2 P1 N1 P2 N1, timing के हिसाब से हम ट्रिगर पल्स देंगे और आप देखेंगे कि हमारी इनपुट की एक वेव होगी और आउटपुट की तीन वेव हो जाएगी। जरा समझते हैं कि ये तीन की बजाय चार गुना फ्रीक्वेंसी कैसे पा सकते हैं। एक चार गुना फ्रीक्वेंसी पैदा करने वाले cycloconverter में हमें इनपुट की जब एक आधी साइकिल होगी तो आउटपुट में हमें चार हाफ सेक्शंस बनाने हैं, दो पॉजिटिव और दो नेगेटिव। तो मैंने समझा है कि जब मेरी इनपुट में पॉजिटिव साइकिल चलती है और ए हायर पोलरिटी पे होता है तो पॉजिटिव कन्वर्टर का P1 और नेगेटिव कन्वर्टर का N2 forward bias होता है। तो ऐसी स्थिति में मैं अगर P1 को ट्रिगर करूंगा तो मुझे आउटपुट में पॉजिटिव पल्स मिलेगी और अगर मैं नेगेटिव कन्वर्टर N2 को ट्रिगर करता हूं तो मुझे आउटपुट में नेगेटिव पल्स मिलेगी। तो आप देखिएगा कि मेरे इनपुट की एक आधी साइकिल में मैंने आउटपुट की दो पूरी साइकिल पैदा कर ली है। जो हमारा सर्किट का वर्किंग प्रोसीजर है वो ये होगा कि बिना किसी डिले एंगल के हमने अगर P1 को यहाँ ट्रिगर किया है तो 45 कंडक्शन पे इसे फोर्स्ड कम्यूट करना पड़ेगा, अर्थात इसके करंट को डाइवर्ट करना पड़ेगा होल्डिंग करंट से कम करने के लिए और एक कम्यूटेटिंग कंपोनेंट से फोर्स रिवर्स वोल्टेज अप्लाई करनी पड़ेगी। और P1 जब सक्सेसफुली कम्यूट हो जाएगा तभी हमें N2 को ट्रिगर देनी है। ध्यान रहे कि P1 और N2 अगर एक साथ कंडक्ट करेंगे तो यहाँ सप्लाई शॉर्ट हो जाएगी, तो यहाँ बीच में हमें एक इंटरग्रुप रिएक्टर भी सभी स्टेप अप cycloconverter में लगाना पड़ेगा। और जब P1 45 conduction के बाद टर्न ऑफ हो गया है तो N2 को हमने सिर्फ ट्रिगर पल्स देनी है और जब वो 45 डिग्री और कंडक्ट कर जाएगा तो N2 को भी फोर्स कम्यूट करके और P1 को ट्रिगर दे देंगे, फिर P1 को फोर्स कम्यूट करके N2 को ट्रिगर दे देंगे और इस तरह से हमें आउटपुट आ जाएगा। यही प्रोसेस हम सेकेंड हाफ में मेरे अब पॉजिटिव कन्वर्टर का P2 और नेगेटिव कन्वर्टर का N1 forward bias है, क्योंकि अब B हायर पोटेंशियल पे है और A lower potential पे है। तो ऐसी स्थिति में अगर मैं P2 को चलाऊंगा तो मुझे यहां लाल एरो मार्क के साथ आउटपुट पॉजिटिव वेव मिलेगी, तो मैं बिना किसी डिले के P2 को ट्रिगर कर देता हूं और मुझे पॉजिटिव वेव मिलती है। उसके बाद जैसे ही वो 45 डिग्री कंडक्ट करता है, इसे फोर्स कम्यूट करके P2 को फोर्स कम्यूट करके हमने N1 को ट्रिगर पल्स दे देनी है, तो आउटपुट में हमें एक नेगेटिव वेव बन जाएगी। और जब N1 भी 45 डिग्री कंडक्ट कर चुका है और हमारी ये नेगेटिव पीक आई है, तो हम N1 को भी फोर्स कम्यूट करेंगे। कम्यूटेटिंग एलिमेंट्स की मदद से इसके करंट को होल्डिंग करंट से कम करने के लिए डाइवर्ट किया जाएगा और एक रिवर्स वोल्टेज अप्लाई करनी होगी। और जैसे ही ये कम्यूट हो जाएगा हम एक बार दोबारा पॉजिटिव कन्वर्टर P2 को ट्रिगर पल्स देंगे और P2 हमें एक आउटपुट में पॉजिटिव पल्स देगा। और जब P2 45 डिग्री कंडक्ट कर लेगा, तो P2 को भी हमें फोर्स कम्यूट करना है। आप देखिए कि हमें फोर्स कम्यूट करने हैं, इसलिए ऐसे थायरिस्टर लेने होंगे जिनके टर्न ऑफ टाइम कम हो और अलग से कम्यूटेटिंग एलिमेंट्स लगाने होंगे और बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंसी से हमें कम्यूटेशन करना होता है। तो टर्न ऑन करना तो थायरिस्टर का आसान है, फॉरवर्ड बायस थायरिस्टर को खाली गेट पे सिग्नल देना है लो पावर का, लेकिन कम्यूटेशन में एग्जिस्टिंग जो सर्किट की करंट है उसे डाइवर्ट करना और रिवर्स वोल्टेज अप्लाई करना फॉरवर्ड बायसिंग के अगेंस्ट में एक बहुत ज्यादा लॉसेज इन्वॉल्व करेगा। तो ये सर्किट जो स्टेप अप cycloconverters हैं वो काफी कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं। लेकिन आप देखिएगा कि हमारी इनपुट की एक पूरी साइकिल पे यहाँ मैजेंटा फ्रेम में आपको दिखेगा कि आउटपुट की चार साइकिल्स हो गई हैं, एक साइकिल पूरी हो गई है, एक पॉजिटिव सेक्शन और एक नेगेटिव सेक्शन आ गया है, और फिर एक दूसरे सेक्शन के बाद हम ये तीसरा और ये बाद में चौथा सेक्शन आप देख रहे हैं आउटपुट का आ गया है। आउटपुट वेवफॉर्म साइनोसॉइडल तो नहीं है लेकिन सिमेट्रिकल है, जितना पॉजिटिव सेक्शन है उतना ही नेगेटिव सेक्शन है। तो जब हम इवन मल्टीपल बनाते हैं तो हमें एक सिमेट्रिकल सा आउटपुट यहां मिल जाएगा और हम कोई भी मल्टीपल फ्रीक्वेंसीज इसी तरह से पैदा कर सकते हैं। जरा समझते हैं कि जो स्टेप अप cycloconverters हैं इनकी रिलेटिव क्या पोजीशंस है। एक स्टेप अप cycloconverter एक फ्रीक्वेंसी की एसी पावर को बिना इंटरमीडिएट डीसी बनाए सिंगल कन्वर्जन स्टेज में हायर मल्टीपल फ्रीक्वेंसी की आउटपुट बना सकता है और ऐसे कन्वर्जन का कंट्रोल बहुत फास्ट है, डायनामिक रिस्पॉन्स अच्छा है और किसी भी इंक्रीज स्पीड ऑपरेशन में एसी मोटर्स के हम इस तरह के स्टेप अप cycloconverter का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन स्टेप अप cycloconverters हैं वो फोर्स कम्यूटेशन डिमांड करते हैं और हमें एडिशनल कंपोनेंट्स कम्यूटेशन के लिए लगाने पड़ेंगे जिनमें खूब सारे लॉसेज होंगे, कॉस्ट भी बढ़ेगी। तो हम पाते हैं कि जो स्टेप अप cycloconverter है वो व्यवहार में बहुत ज्यादा उपयोगी नहीं है। जब एक इनकमिंग थायरिस्टर को हम ट्रिगर करते हैं साइकिल बदलने के लिए, तो जो थायरिस्टर पहले से चल रहा है वो अगर पूरी तरह से कम्यूट ना हो, बंद ना हो, तो सप्लाई के शॉर्ट सर्किट होने का खतरा है और ऐसी स्थिति में बहुत ज्यादा सर्कुलेटिंग करंट दोनों कन्वर्टरों के बीच में फ्लो होगा, तो हमें एक इंटरग्रुप रिएक्टर इस तरह के सर्कुलेटिंग करंट को लिमिट करने के लिए लगाना पड़ेगा, तो वो भी कॉस्ट बढ़ा देगा और उसमें भी लॉसेज होंगे। और हमने जाना है कि एक cycloconverter में दो full wave converter back to back काम करते हैं, तो जो कम्यूटेटिंग कंपोनेंट उन्हें चाहिएंगे वो भी डबल हो जाएंगे और स्विच भी संख्या में डबल हो जाएंगे। तो जो हमारा मिड टाइप कॉन्फ़िगरेशन है वो सिंगल फेज से सिंगल फेज कन्वर्जन के लिए चार स्विच और उनके कॉरस्पॉन्डिंग कम्यूटेटिंग कंपोनेंट्स लेता है और यही संख्या ब्रिज टाइप के लिए आठ हो गई है। तो आप देखते हैं कि जो थायरिस्टर्स हैं वो ज्यादा संख्या में चाहिए, उनकी कंट्रोल सर्किटरी और कम्यूटेशन भी बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, तो ये बहुत ज्यादा लाभप्रद नहीं है और इनपुट का पावर फैक्टर भी पुअर हो जाता है। अगर हम यहाँ cycloconverter में फ्रीक्वेंसी चेंज के साथ साथ वोल्टेज भी कंट्रोल करना चाहते हैं तो हमें अलग से एडिशनल कुछ फायरिंग में डिले एंगल्स लाने होंगे। तो उससे आप पाएंगे कि वेवफॉर्म तो डिस्टॉर्ट होगी होगी, हमारे इनपुट के पावर फैक्टर में भी बहुत कमजोरी या खामी आ जाएगी। तो आप देखेंगे कि थ्योरेटिकली ये लगता है कि हम एक स्टेप अप cycloconverter से फ्रीक्वेंसी को डबल पल कर सकते हैं, लेकिन व्यवहार में डीसी कन्वर्जन के बाद डीसी लिंक्ड फ्रीक्वेंसी चेंजर ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, जहां हम हमारी मेन फ्रीक्वेंसी की एसी को पहले रेक्टिफाई करके डीसी कर लेते हैं और फिर प्लेन इन्वर्टर की मदद से मनचाही कंटिन्यूअस वेरिएबल फ्रीक्वेंसी हायर प्राप्त कर लेते हैं। तो ज्यादातर हायर फ्रीक्वेंसी एप्लीकेशंस में हम डीसी लिंक्ड फ्रीक्वेंसी चेंजर ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, स्टेप अप cycloconverter का ज्यादा उपयोग नहीं है। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद स्टेप अप cycloconverter के बारे में सारी बातें समझ में आ गई है और परीक्षा में आने वाले किसी भी प्रश्न को आप बहुत सहजता से कर पाएंगे। हमारी अगली वीडियो में हम एक three phase to single phase और three phase to three phase cycloconverter के बारे में जानेंगे। आप अच्छा पढ़ें, तरक्की करें। Have nice time, happy learning.